माव चाहे बार-बार कीजिए, लेकिन विश्वास सिर्फ और सिर्फ एक बार कीजिए। हम किसी की जरुरत हो सकते हैं, आदत भी हो सकते हैं, लेकिन हकीकत में किसी के लिए हम जरूरी नहीं होतें। जो आपकी जिन्दगी से जाना चाहता है, उसे रास्ता दो, अगर उसे रुकने का वास्ता दोगे, तो वो आपकी कभी इज़त नहीं करेगा। इस दुनिया में कोई किसी का हमदर्द नहीं होता। लाश को शम्शान में रखकर अपने ही पूछते हैं, अभी और कितना वक्त लगेगा। अपने मन की किताब को ऐसे व्यक्ति के पास ही खोलना, जो पढ़ने के बाद आपको समझ सके। याद आना और याद करना दोनों अलग-अलग बाते हैं। याद हम उन्हें करते हैं, जो हमारे अपने होते हैं, और याद हम उन्हें आते हैं, जो हमें अपना समझते हैं। दिल और दिमाग की जंग में, नींद की मौत बेफिजूल ही हो जाती है। धन से हम जीवन की सारी सुक्सुधा तो हासल कर सकते हैं, पर जीवन में सुकून केवल अच्छे कर्मों से ही मिलता है। मेरी मानों तो अकेले ही रहो, ना कोई हट करेगा, ना कोई रुलाएगा, ना कोई अपना będą बनाएगा, और ना ही कोई छोड़कर जाएगा। आप किसी के लिए चाहे अपना वजूद भी दाओं पर लगा दो, वह तब तक आपका है, जब तक आप उसके काम के हैं, जिस दिन आप उसके काम के नहीं रहोगे, या कोई गलती घर दोगे, उस दिन वो आपकी सारी अच्छाईयां भुलाकर आपको अपनी आकाद दिखा द अक्सर वही लोग बुरे वक्त में साथ निभा जाते हैं, शक का कोई इलाज नहीं, चरित्र का कोई प्रमान नहीं, मौन से भेतर साधन नहीं, और शब्द से तीखे बान नहीं, फुर्सत में याद करते हो तो रहने दो, हम तनहा जरूर हैं, लेकिन फिजूल नहीं, बोले के लायक हो, दे दिया करो, जो अंधेरे से गुजर चुके हैं, बस वही समझते हैं, कि जब कुछ भी नजर ना आए, तो क्या-क्या दिखाई दे जाता है, लोग आपकी कदर तभी करेंगे, जब आप उनको उन्ही की ही तरह अंदेखा करना सीख जाओ, दुखाने से पहले होता है, पर जहां जरूरत हो, वहां दिखाना ही चाहिए, नहीं तो गलत करने वाले को एहसास ही नहीं होगा, यह वो गलत कर रहा है, और वो हमेशा आपके साथ वैसा ही वहवार करता रहेगा, बहुत सी गल्तियां हुई जिन्दगी में, लेकिन जो गल्तियां लोगों को पहचानने में हुई उनका नुकसान सबसे जादा हुआ है दिखावा और जूट बोलकर वहवार बनाने से अच्छा है सच बोलकर दुश्मन बना लो तुम्हारे साथ कभी विश्वास बहात नहीं होगा जब रिश्टे रुलाने लगे तो इग्नोर करना सिखो जिन्दगी बहुत आसान हो जाएगी कहते हैं किसी को जादा सोचो तो वो पाबों में आ जाता है फिर जादा चाहने से वो जिन्दगी में क्यों नहीं आता सही दिशा और सही समय का ग्यान नहो तो उकता हुआ सूरज भी डूकता हुआ दिखाई देता है प्रशंसा चाहे जितनी भी करो लेकिन अपमान बहुत सोच समझ कर करना चाहिए क्योंकि अपमान वो रिण है जो हर कोई अवसर मिलने पर ब्यात सहित अवश्र चुकाता है केवल दो चीजों से इनसान सारी रिष्टों को खो देता है एक गलत फहमी और दूसरा इनसान का अभिमान नफरतों में क्या रखा है प्रेम और खुशी से जीना सीखो क्योंकि ये दुनिया ना तो हमारा घर है और ना ही आपका ठिकाना है याद रहे दूसरा मौका सरफ कहानिया देती है जिंदगी नहीं, सोच अच्छी रखो लोग अपने आप अच्छे लगने लगेंगे नियत अच्छी रखो, आम अपने आप ठीक होने लडेंगे यकिन रखना, उपर वाले के फैसले हमारे फैसलों से ज़्यादा बहतर होते हैं जो आप से चलते हैं उनसे कभी नफरत मत करना क्योंकि यही वो लोग हैं जो आपको एहसास कराते हैं कि आप उनसे बहतर हैं माफी गलतियों की होती है दोखे की नहीं जिनका हरदय प्रेम से भरा हो वो दूसरे के हरदय में प्रेम से भरने के लिए सक्षम हो जाता है जिसके मन का भाव सच्चा होता है उसका हर काम अच्छा होता है दिल में हर राज दबा कर रखते हैं ओटो पर मुस्कुराहट सजा कर रखते हैं ये दुनिया सरफ खुशी में साथ देती है इसलिए हम अपने आंसों को छुपा कर रखते हैं इंसान सिर्फ एक ही बात से अकेला पड़ जाता है, जब उसके अपने ही उसका साथ छोड़ देते हैं, लोग उस वक्त तक अच्छे दिखते हैं, जब तक उनकी सच्चाई आप से छुपी हो, आपके दुख आपके ही रहेंगे, अब चाहे आप इसको सुनाओ या उसको सुन मुलते हैं, चाहला की चतरवाई और चलकपट के मिश्रन को ही आज की जमाने में भुश्यारी कहा जाता है, माना कि रिष्टों का मर जाना बुरा है, पर उससे भी बुरा है, चूठे रिष्टों को जिन्दा रखना, सच्चे रिष्टों को कभी दुखा मत दीजिए, अग आपके दात में, बिच्छों के डंक में और इंसान के मन में कितना जहर भरा है, कोई नहीं बता सकता, इस जमाने में पहले तुम्हें दोखा दिया जाएगा, और फिर तुम्हें अपनी मजबूरियां गिनाई जाएंगी, प्यार उससे जादा नहीं होता, जिसके साथ रहा इंसान थोड़े कम और इंसानियत थोड़ी जदा बनाई होती, रंग छोड़ते कपड़े और रंग बदलते लोग कितने भी ब्रेंडेट क्यों नहों, दिल से उतर ही जाते हैं, अक्सर पूछते हैं लोग बिच्छने की वज़ये, मैं अपनी कमी बताकर तेरी इज़त पूछना चाहिए, न्याय नहीं, न्याय में एक खुश होता है और दूसरा नाराज, जबकि समाधान में दोनों खुश होते हैं, तू मेरे साथ होगा तो क्या कहेगा जमाना, बस मेरी यही एक तमना है और तेरा यही एक बहाना, मैं नाराज नहीं हूं तुम से, पर तुम मारे लिए वो कहर बन जाएगा जब भी आप खुद को टोटा हुआ महसूस करो तो घबराना मत उपरवाला आपका इस्तमाल किसी बड़ी चीज़ के लिए कर रहा है प्रार्थना रोज करिए क्योंकि लोगों से बाग करने से ज़्यादा आसान है उस इश्वर से बाग करना क कभी कभी कुछ फासले फासले नहीं होते कुछ नजदी किया नजदी किया नहीं होती कोई दूर बैठके आपके सिस्की सुन लेता है और कोई हाथ पकड़ कर बैठा हो तो उसे आपके दर्द की कवर तक नहीं होती ये दुनिया बड़ी जालिम है दिल से फसाती है और दिम अपने सबसे नस्दी की इंसान से दोखा खाता है महबबत अगर सची हो तो यादे बहुत दर्द देती है वक्त बुरार जरूर चल रहा है पर लोगों की हैसियत भी दिखा रहा है अगर सीता सोने का हिरन चाहेगी तो राम से बिछड़ना बिल्कुल तय है इश्क चक लिया था एक्तफाक से जुबान पर आज भी दर्द के चाले है धूनना है तो अपनी परवाह करने वाला धून्डो क्योंकि इस दुनिया में आपको इस्तमाल करने वाले आपको धून ही लेंगे बात जब आपके इश्जत की आ जाये न तो चाहे वो कोई भी हो उसे छोड़ देना चाहिए लोग कभी दोखा नहीं खाते यदि खूपसूरत चहरे की जगए खूपसूरत दिल को तलाश करते कदर उनकी करो जो तुम्हारी कदर करे जादा गुलामी में इश्जत की नीलामी हो जाती है पता हो कि शायद ये मुलाकात अंत्म है तो कितना भी मिलो अम ही लगता है मुझे मनावमत मैं नाराज नहीं हूँ मुझे समझो मैं बस परिशान हूँ उस बद्दुआ से एक बार फिर भी बचा जा सकता है जो शब्दों से दी गई हो पर उस बद्दुआ से बचना नामुम्किन है जो खामोशी से दी गई हो भरवाले भी मान जाते हैं कोशिशें अगर आखरी दम तक हो आलात किताब और आघाद से जो सीखता है फिर उससे दुनिया सीखती है आप सिरफ जीतने की जिद रखो भार से तु सामना होता ही रहता है आपकी आहदते ही धीरे धीरे आपका चरित्र बन जाती है तिरसकार यदी बार-बार अपनों से ही मिले तब शब्दों का विवाद हो चित नहीं क्योंकि जो व्यक्ति आपके महत्व को ही नहीं समझता वो आपके शब्दों को और आपके भावनाओं को कभी नहीं समझ पाएगा ये जिन्दगी है जनाब यहां हर कोई एक दूसरे से ही परिशान है जिन्दगी का सबसे बुरा लम्हा वो है जब कोई आपका अपना आपको इतना दुख दे कि आँखे भराए और फिर वही पूछे कि क्या हुआ और आपको कहना पड़े कि कुछ भी नहीं कभी-कभी शिकायत करने से खामोश रहना अच्छा होता है तो कि जब किसी को फर्क ही नहीं पड़ता तो शिकायत क्या करना आपके पास समय बहुत बढ़ा है और यही आपका वहम सबसे बढ़ा है मौजूदा हालात में अगर रिष्टे बचाने हैं तो कभी किसी से बहस मत करो अगर कोई कहे कि हाथ ही उड़ता है तो उसको बताओ कि आज हमारे घर के तार पे ही बैठा था मतलबी लोगों का इतना सा फसाना है काम निकल जाए तो बिजी होने का बहाना है आवास तक नहीं हुई और सब कुछ तूपकर विखर गया जजबातों में ढलके यूँ दिल में उतर गया बनके मेरी वो आदत अब खुद बदल गया कहीं दुआ का एक लवज असर कर जाता है और कहीं बर्सों की इबादत भी हार जाती है हैरान हूँ बदलती दुनिया का रवास देखकर अब लोग इज़त भी देते हैं तो लिवास देखकर काम्याबी का रास्ता कभी सीधा नहीं होता लेकि काम्याब होते ही सारे रास्ते सीधे हो जाते है काबिल दोस्तों का होना भी शायद तकदीर होती है बहुत कम लोगों के हाथों में ही ये लकीर होती है सिर्फ महबबत को ही बदनाम कर रखा है लोगों ने वरना दोखे तो साथ फेरों के बाद भी होते है इश्क तो मेरा बेश कीमती था मगर लोग बाजारू निकले चूट बोलना पहली बार आसान हो सकता है पर बाद में सिर्फ परिशानी देता है और सच बोलना पहली बार कठन होता है पर बाद में सिर्फ आराम देता है कहां मिलेगा तुमें मेरे जिसा शक्स जो दूर रहकर भी तुमारी इतनी परवाह करता हो जिन्दगी में जो आप करना चाहते हो वो जरूर कीजिए यह मत सोचना कि लोग क्या कहेंगे यह लोग तो तब भी कुछ कहेंगे जब आप कुछ नहीं करोगे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका कितना मुश्किल वक्त भीत रहा है बस यह याद अखना कि आप फिर से नहीं शुरुआत कर सकते हो किसी के सामने इतना भी मत जुको कि उटते समय आपको किसी का सहारा लेना पड़े वो यगर आप से कहे कि हम आपका साथ देंगे तो यह जरूर पूछ लेना कि कब तक दोगे क्योंकि लोग यहाँ अपना बनाकर पराया करने में देर नहीं लगाते दिल में आने का रास्ता तो होता है लेकिन जाने का नहीं होता इसलिए जब लोग दिल से जाते हैं तो दिल तोड़ के जाते हैं कड़वी गोलियां चबाई नहीं जाती निगली चाती है उसी तरह जब जिन्दगी में दोखा, अपमान और हार मिले तो उन्हें सीधा गटक जाओ तो कि अगर उन्हें चबाते रहोगे, याद करते रहोगे तो पूरी जिन्दगी कड़वी हो जाएगी मिलके बिचहरना दस्तूर है जिन्दगी का एक यही किस्सा मशूर है जिन्दगी का पीते हुए पल कभी लाटकर नहीं आते बस यही सबसे बड़ा कसूर है जिन्दगी का सिर्फ दर्द सहने वाला ही जानता है कि दर्द कितना गहरा है वैसे तो दिल बहुत बड़ा है मेरा और हर किसी की आकात नहीं वहां रहनेगी अपना पूरा समय खुद को बहतर बनाने में लगाओ क्योंकि अब रिष्टे इंसान से नहीं पैसों से बनने लगेंगे ये दुनिया है, ये तो सताती रहेगी आप बस मुस्कुराना सीख लीजी जब आपको काटने वाले भी आपको चाटने लगें तब समझना कि अब वक्त तुम्हारा है आजकल के रिष्टों से अच्छी तो मॉबाइल की बैटरी होती है खत्म होने से पहले कम से कम वार्निंग तो देती है सब को जानते हुए भी अगर आप गलत को गलत नहीं कह सकते तो आप अपने हक के लिए कभी नहीं लड़ सकते हम तूटे हुए लोग हैं जनाब हम बोलना नहीं खामोश रहना पसंद करते हैं जो प्रेम में रहते हैं वो चल नहीं समझ पाते हैं और जो चल में रहते हैं, वो कभी किसी का प्रेम नहीं समझ पाते। इंसान वही श्रेष्ट होता है, जो बुरी सिती में फिसले नहीं और अच्छी सिती में उचले नहीं। अक्सर अपना-अपना कहने वाले डगा कर जाते हैं, और मीठा बोलने वाले ही अक्सर खंजर घुप जाते हैं। पता नहीं इतनी होशियारी कहां से सीखते हैं लोग। साथ भी रहते हैं और जलते भी हैं। रिष्टे भी निभाते हैं, दुश्वनी भी निभाते हैं, मुँपर कुछ और और पीट पीछे कुछ और ही होते हैं, गिद भी कहीं चले गए हैं, लगता है उन्होंने देख लिया है, कि इनसान हमसे अच्छा नोचता है, कुछ खास लोग थे जिन्दगी में, ऐसे आए ज जाएंगे ही नहीं, और ऐसे गए जिसे कभी थे ही नहीं, मजाग तो हमें बाद में बनाया जाता है, पहले तो लोग हमें अपना बनाते हैं, कूटे नहीं हैं, तोड़े गए हैं, रोए नहीं हैं, रुलाए गए हैं, हमें नहीं पता कि हम कैसे हैं, लेकिन इतने बुरे भ रहाने वाले की वरना वादा तोड़ने वाले तो हर जगह मिलते हैं। कभी-कभी मन को मना लेना ही बहतर होता है, क्योंकि हर जित हमें खुशी नहीं देती। जो लोग अपनी गलती नहीं मानते, वो आपको अपना कैसे मानेंगे। गुरूर किस बात का करूँ, मरने के बाद मेरे अपने ही मुझे चूने के बाद हाथ दोएंगे। ये भी खासियत है मुझ में, कि मैं किसी का खास नहीं। वो तम से सरवो तम सरफ वही हुआ है, जिसने अपनी बुराईयों को सुना है और सहा है। जिसका भी साथ दो खुले आम दो, विरोधी कहलाओगे, गद्दार नहीं। आजकर लोग हक तो जताना चाहते हैं, लेकिन रिष्टा निभाना नहीं चाहते। जो प्रयास करना नहीं जानते, उन्हें हर समस्या बड़ी लगती है। अता उनकी भी न थी, शायद हम ही गलत समझ बैठे, वो तरस खाकर बात करते थे और हम उसे महबबस समझ बैठे। मुझे इंतिजार है जिन्दगी के आखरी पनने का, सुना है कि आखर में सब ठीक हो जाता है। आप किसी को भी अपनी जंदगी का सबसे जरूरी हिस्सा मत बनाएं, तो कि जब वो इंसान बदलता है, तो आप उनसे नफरत नहीं करते, बलकि अपने आप से नफरत करने लगते हैं। बात बात पर गुसा करने वाले लोग वही होते हैं, जिने हमेशा कुछ से ज़ादा इसी और की फिक्र रहती है। बच्पन में कहानी सुनकर सोते थे, आज अपनी ही कहानी पर रोकर सोते हैं। पता नहीं क्यों छोड़के चले जाते हैं वो लोग जिने हम जिन्दगी समझ कर कभी खोना नहीं चाते। दोस्त वो होता है जिसके साथ बाते खुल कर की जा सके ना कि संभल कर करनी पड़े। कोई भी अपना नहीं होता, यहां सब टाइम पास करने के लिए हमें अपना बनाते हैं। दूर रहना है मुझे उन सब से, जो मेरे साथ रहकर भी मेरे साथ नहीं है। जो तुम्हारा मूल्यना समझे, उसके सामने जबरदस्ती कभी अपना प्रेम मन दिखाओ। मुझे किसी के बदल जाने का कोई गम नहीं, बस कोई था जिससे ये उम्मीद नहीं थी। अच्छे लोगों का हमारी जिंदगी में आना हमारी किस्मत होती है। और उन्हें संभाल कर रखना हमारा हुनर होता है। कटना, पीषना और निचोड़ा जाना अंतिम बून तक गन्य से भैतर कौन जानता है कि मीठा होने का कितना नुकसान होता है। पर बात करना था तो किसी और तरीके से करते। जिंदगी बनकर जिंदगी ही चीन ली तुमने। प्यार की कदर तुझे तब होगी, जब तेरा इश्क तेरे सामने किसी और का हो जाएगा। भोकर रिखाता हूँ, पर शान से चलता हूँ, मैं कुले आसमान के नीचे सीना तान के चलता हूँ। करता वही हूँ जो मुझे पसंद है, माना की उम्र कम है लेकिन होसले बुलंद है। जंदगी है तो आसान कैसे होगी, आसान हो गई तो फिर जंदगी कैसे होगी। आज के युग में अमीर का अपराद गलती माना जाता है और गरीब की गलती भी अपराद मानी जाती है कोई ऐसा सेनिटाइजर भी बनाओ जिससे मन का मैल और दिल की नफरत भी दुर जाए इसी इनसान के पीछे भाग कर अपनी वैल्यू कभी कम मत करो क्योंकि जो आपका है वो आपको छोड़ कर कभी नहीं जाएगा नफरत की एक बात बहुत अच्छी है कि ये महबबत की तरह जूटी नहीं होती कि इतनी अजीब बात है ना लोग कुछ पल खुश होने के लिए पूरी सिंदगी दुखी रहते हैं इस जिंदगी माँ जैसी होनी चाहिए किसी को कोई फरक नहीं पढ़ता कि दूसरों के पास कैसी है सबको बस यहीं लगता है कि मेरी वाली सबसे अच्छी है शरारते करो साजिशे नहीं हम शरीफ जरूर हैं यकिन बेवकूफ नहीं जब इंसान का दिल तूटता है ना सिर्फ दिल ही नहीं तूटता उसके साथ उसका भरोसा और लगाव भी तूट जाता है जो सिर्फ आप से होता है परमशत्रू से भी ज़्यादा खतरनात होता है गलत दिशा में भटकता हुआ मन रिष्टों को इस कदर आजमा चुके हैं कि अब अकेले पन से महबबत सी हो गई है जिसके पास ज़्यादा अप्शन्स होते हैं वो किसी एक की फीलिंग कभी नहीं समझ पाते किसी के लिए इतना भी क्या टूटना कि खुद के लिए मुस्कुरा ही ना पाओ हमेशा किस्मत ही खराब नहीं होती कई बार हम फैसले ही गलत ले लेते हैं लोग अगर थोड़े से काबिल हो जाते हैं तो दूसरों को बेवकूफ समझने लगते हैं आदमी के शब्द नहीं बोलते बलती उसका वक्त बोलता है नजाने किस बात पे इनसान को नाज है जो आकरी सफर के लिए भी दूसरों का महताज है नजर भी क्या चीज़ है ये उसी को ढूनती है जो इसे नजर अंदास करता है आशिक पैर पकड़ते हैं मेरे मैं महब्बत भुलाने का हुनर सिखाता हूँ तालुकात बढ़ाने हैं तो कुछ आदतें बुरी रखो एब ना हो तो लोग महफिलों में नहीं बुलाते बजह चाहे जो भी हो दोखा आखिर दोखा ही होता है रिष्टों की खुबसूरती एक दूसरे की बात समझने में है खुद जेसा इंसान तलाश करोगे तो अकेले रह जाओगे दूरिया माइने नहीं रखती जब दिल एक दूसरे से वफादार हो आज के जमाने में ज़ादा अच्छा होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है गिराने वाले अगर अपने हो तो संभलने में बहुत वक्त लगता है आज के जमाने में लोग आपकी गदर तब करते हैं जब उनको आपकी जरूरत होती है बुश रहना सीखो इससे पहले की उदास रहना आपकी आदत बन जाए गोई अगर आपसे कहे कि आप बदल गए हो तो 95% चांसे यह हैं कि आपने सिर्फ वो चीज़े करनी बंद कर दी हैं जो उन्हें आपसे चाहिये थी बाकी आप में कुछ नहीं बदला लौटे वो लोग हैं जो रूट कर चले जाते हैं तूट कर जाने वाला कभी लौट कर नहीं आता कुछ लोग हमारा दिल रोज दुखाते हैं लेकिन फिर भी हम उनसे बात करके खुश हो जाते हैं जो अपनों के सताय होते हैं अपनों के ठुकराय होते हैं वो बहुत कठोर हो जाते हैं दिल से भी और बोली से भी उम्मीद तकलीफ तो बहुत देती है और न जाने क्यों इस दिल को फिर भी उम्मीद रहती है पनावटी रिष्टों से कई गुना बहतर है कि आप अकेले ही रहना सीखो महबत और नफरत तहने को तो दो मामूली शर्द हैं लेकिन यही दो शर्द इनसान को भगवान भी बना सकते हैं और शैतान भी बना सकते हैं समय बताने वाले तो बहुत मिलेंगे लेकिन समय पे काम आने वाले बहुत कम मिलेंगे तुफान का आना भी जरूरी है जिन्दगी में अभी तो पता चलता है कि कौन हाथ पकड़ता है और कौन साथ छोड़ता है मैंने हर किस्म के लोग देखे हैं अपनी जिन्दगी में मदद लेकर शुकिया बोलने वाले भी और मदद लेकर बेवकूफ बोलने वाले भी वक्त से पहले मिली चीजें अपना मुल्यक हो देती है और वक्त के बाद मिली चीजें अपना महत्व को देती है मुझे ना जुकने का शौक है ना जुकाने का शौक है कुछ एहसास दिल से जुड़े हैं बस उन्हें निभाने का शौट है दिखते तो यहां सभी इंसान है बस फर्क इतना है कि कुछ जखम देते हैं और कुछ जखमों को भरते हैं फिर से उसी मोर से शुरू करनी है जिन्दगी जहां सारा शहर अपना था और तुम अजनबी थे जब आप बोलते कम और सुनते ज़ादा हो वो आप लोगों को ज़ादा पसंद आने लगते हो अरे मन होना चाहिए किसी से बात करने का वक्त तो अपने आप मिल जाता है जिन्दगी में पच्चताना चोड़ो बलकि कुछ ऐसा करो कि आपको छोड़ने वाला पच्चता है समय और शब्द दोनों का उप्योग लापरवाही से मत करो ये दोनों ना दुबारा आते हैं ना दुबारा मौका देते हैं ऐसे लोगों से समल कर रहना जो आपके सामने आपके साथ है और आपके पीछे आपके खिलाफ है कभी कभी समझ नहीं आता कि अच्छे इंसान के साथ किसमत हमेशा बुरा खेल क्यों खेलती है प्यार करना एक कला है और ये प्यार कभी मत करना ये मेरी सला है इतने अफसोस की बात है जब कहीं वफादारी का जिक्र होता है तो हम इनसान कुट्टों की मिसाल देते हैं ना हग दो किसी को इतना कि आपको तकलीफ हो जाए और ना वक्त दो इतना किसी को कि उसको गुरूर हो जाए करेले से कड़वे लोग कई बार मुसीबत में काम आ जाते हैं और शक्कर से मीठे लोग वक्त पर अक्सर दोखा दे जाते हैं जिने आपके दर्द का एहसास ही ना हो उनसे शिकायत करना बिल्कुल बेकार है जिन्दगी कितनी भी बूरी क्यों नहो जब तक कोई अपना साथ देता है तब तक सब अच्छा लगता है अर इनसान की दो कहानिया होती है एक वो जो सब को सुनाता है और दूसरा वो जो सब से चुपाता है मौन सब से अच्छा जवाब है उस इनसान के लिए जो आपके शब्दों का मोल नहीं समझता है जीवन में आप अपने आपको मजबूत बनाईए दूसरों के भरों से बैठे रहना आपको बरबाद कर देगा मेरा गुसा और मेरा प्यार सरफ उन लोगों के लिए है जिने मैं अपना समझता हूँ लोग हमेशा उसे खोने से डरते हैं जो उनका होता ही नहीं है जिन्दगी में चाहे आप दस बार फैल हो जाओ या सौ बार फैल हो जाओ पर कसम खालो या अपनी जिन्दगी में आम आदमी बन कर नहीं जीना है प्रीम बहुत दुरलब है उसे पकड़ कर रखो प्रोद बहुत खराब है उसे दबा कर रखो डर बहुत भयानक है उसका सामना करना सीखो टेंशन डेप्रेशन और बेचेनी इनसान को तभी होती है जब वो खुद के लिए कम और दूसरों के लिए ज़ादा सोचता है सबर करना दुनिया के सामने रोने से कहीं बहतर है लोग कहते हैं कि दर्द बताने से कम होता है पदर्यान जिसे अपना दर्द बताओ वही मजा लेता है सब को अच्छा समझ लेना ये मेरी सबसे बुरी आदत है आपके पास बस पैसा होना चाहिए क्योंकि भावनाओ की यहां किसी को कोई कदर नहीं है जो व्यक्ति अपने पास होने वाली चीजों से संतोष नहीं है उसे भविश्य में मिलने वाली चीजों से भी अभी संतोष नहीं होगा दूसरों को अगर अपनी जिन्दगी में कीमती बनाओगे तो आप खुद उनकी जिन्दगी में सस्ते हो जाओगे आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट जितनी गिराओगे लोग आपको उतना ही और मजबूर करेंगे बुरावक आपको कमजोर नहीं बलकि चेंपियन बनना सिखाता है बस यही फर्क है हम दोनों में वो हमें फुर्सत में याद करते हैं और हमें उनकी यादों से फुर्सत नहीं मिलती वो तुम नहीं मेरी उमीदे थी जिसने मेरा सबसे जादा दिल दुखाया था प्यार वादों से नहीं अहसास से काइम रहता है कुश दिखने की जबरदस्ती में इनसान और भी जादा अधास हो जाता है अब तो मज़भ कोई ऐसा भी चलाया जाए जिसमें इनसान को इनसान बनाया जाए चाहे कोई कितना भी आपका अपना हो लेकिन सबसे पहले वो अपना फाइदा ही देखता है अकसर गुम हो जाया करते हैं पुराने रिष्टे एक नए रिष्टे में बन जाने के बाद कुछ लोग जूट भी इतने विश्वास के साथ बोलते हैं कि आप पहचान ही नहीं पाते कि वो इनसान आपसे जूट बोल रहा है लोगों को आपकी कदर तब होती है जब बहुत देर हो चुकी होती है विश्वास जीतने में तो पूरी जिन्दगी लग जाती है लेकिन उसे तोड़ने के लिए एक पल ही काफी होता है बदलना तो तैह हर चीज़ बदलती है किसी का दिल बदल जाता है और किसी के दिन बदल जाते है लोग इत्वाक से सरफ मिलते हैं लेकिन बिछडते सब अपनी मर्जी से है